Hello students, welcome to my channel, this is Roshan Sir Maths. अगर आप इस चैनल पर पहली बार हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। SA1 के लिए हम स्ट्रेटजी बनाई है, SA1 के लिए हम तैयारी कर रहे हैं और SA1 में अच्छे मार्क्स लाने की कोशिश कर रहे हैं। और आप सभी ने मुझको रिक्वेस्ट किया है कि कमेंट के जरिए कि बायोलॉजी और सोशल के भी आंसर्स अपलोड कीजिए, तो मैंने कोशिश किया है कि किसी एक्सपर्ट टीचर को मैं अरेंज कर सकूं बायोलॉजी और सोशल के लिए। तो एक्सपर्ट टीचर ने मुझको आंसर स्टिक करके दिया है, एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस जो SA1 में आने वाले हैं, तो वही आंसर्स मैं, वही क्वेश्चंस आप लोगों को मैं अभी टिक कराऊंगा। आप वही क्वेश्चंस याद कीजिए, उसी के अंदर से SA1 में आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। तो पहले हम Biological science का 10th class के देखते हैं। सबसे पहले आप क्या कीजिए, इसका पोर्शन चेक कीजिए कि SA1 के अंदर पोर्शन इंडेक्स में आपको मिल जाएगा। आपको फर्स्ट लेसन पढ़ना होगा न्यूट्रिशन, सेकंड लेसन रेस्पिरेशन भी पढ़ना है, थर्ड लेसन ट्रांसपोर्टेशन भी पढ़ना है, फोर्थ लेसन एक्सक्रीशन भी, फिफ्थ कोऑर्डिनेशन, कोऑर्डिनेशन यहां तक, और उसके बाद रिप्रोडक्शन। ये पूरे 6 लेसन आपको पढ़ना है SA1 के अंदर। ये 6 लेसन में से आपको पूछेगा। अगर इसके अंदर से कोई लेसन रिड्यूस्ड है तो वो लेसन आप मत पढ़िए, लेकिन क्योंकि अब मैं ऑलरेडी रिड्यूसिंग लेसन भी आप लोगों को अपलोड कर रहा था, तो अगर रिड्यूसिंग लेसन है तो उसको छोड़ दीजिए, अगर रिड्यूसिंग नहीं है इसके अंदर पूरे है तो आपको पूरा लेसन पढ़ना पड़ेगा। अब हम आते हैं फर्स्ट लेसन। देखिए ये फर्स्ट लेसन के अंदर ये एक्सपेरिमेंट अच्छा याद करके जाइए। एक्सपेरिमेंट तीनों एक्सपेरिमेंट्स है, पहला एक्सपेरिमेंट, ये दूसरा है observation oxygen involve during the photosynthesis का, ये दूसरा, और ये एक थर्ड ये तीनों में से एक बोर्ड एग्जाम में भी आपको आएगा, ये अच्छी तरह याद करके जाइए। अब हम आते हैं लास्ट के अंदर पेज नंबर, अगर आप देखेंगे पेज नंबर आपको मिलेगा 21। पेज नंबर 21 पे यहां पर वर्ड द फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर ये लाइट रिएक्शन डार्क रिएक्शन आपको पढ़ना है, क्लोरोफिल क्लोरोप्लास्ट भी आपको पढ़ना है। उसी तरह यहां पर डी वाला, सेकंड में डी वाला, why is not possible the demonstration respiration in green plant kept in sunlight का पढ़ना है। थर्ड के अंदर डाइजेस्टिव एंजाइम्स विटामिन आपको पढ़ना है, और फोर्थ क्वेश्चन पढ़ना है आपको, और उसी तरह सेवेंथ क्वेश्चन भी आपको पढ़कर जाना है, नाइन्थ क्वेश्चन है, टेंथ क्वेश्चन है, और यहां से फोर्टीन्थ है, और उसके बाद सेवनटीन्थ क्वेश्चन आपको पढ़ना है। उसके बाद पेज नंबर अगर 22 पे देखेंगे तो क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ पढ़ना है, 20 पढ़ना है, और 22 और 23 भी आपको पढ़ना है। ये लेसन में से इतने क्वेश्चंस आपको पढ़ना है। नेक्स्ट आते हैं हम सेकंड लेसन। सेकंड लेसन का आप पेज नंबर निकाल लीजिए। सेकंड लेसन का पेज नंबर है 45।
ये 45 पेज नंबर में से आपको फर्स्ट के अंदर बी और डी वाला बिट पढ़ना है, आपको फोर्थ क्वेश्चन पढ़ना है, और उसी तरह यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन है, टेंथ क्वेश्चन और ट्वेल्थ क्वेश्चन आपको पढ़ना है। फिर लास्ट में आ जाएंगे तो 22 वाला क्वेश्चन आपको पढ़ना है। और पेज अगर पलटा देंगे पेज नंबर 46 पर आपको ये 23, 24, 25 तीनों क्वेश्चंस भी आपको पढ़ना है। अब नेक्स्ट आते हैं लेसन नंबर थर्ड में। इसके अंदर देखिए आपको पढ़ना है पेज नंबर, आप अगर देखेंगे आप 69, पेज नंबर 69 पे देखेंगे थर्ड लेसन के अंदर first question, second question, third question, fifth question और एट्थ क्वेश्चन, नाइन्थ में वेन्स एरेट्रिस और एक्सेलम और उसके बाद फ्लोएम, टेंथ क्वेश्चन आपको पढ़ना है, उसके बाद थर्टींथ भी आपको पढ़ना है। पेज पलटा देंगे तो आपको यहाँ पर आपको दिखेगा पेज नंबर 70 पर फिफ्टींथ क्वेश्चन, सेवनटीन्थ क्वेश्चन, उसी तरह यहाँ से twenty one, twenty two, sorry twenty one नहीं है, 22, 23, 24 आपको थर्ड लेसन में से पढ़ना होगा। उसके बाद हम आते हैं फोर्थ लेसन के अंदर। फोर्थ लेसन पेज नंबर 89 अगर आप देखेंगे तो इसके अंदर फर्स्ट क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन, फिफ्थ क्वेश्चन है, उसी तरह नाइन्थ क्वेश्चन है। और पेज पलटा देंगे आप पेज नंबर 90 पर देखेंगे तो यहाँ पर टेंथ वाले में एक्सक्रेशन एंड सेक्रेशन सी वाला बिट है। इलेवेंथ आपको पढ़ना है, इलेवेंथ से आपको, आपको दे दिया गया है, पूरा पैराग्राफ पढ़कर लिखना है। उसी तरह ट्वेल्थ भी आपको पूरा पैराग्राफ पढ़कर यहाँ पर लिखना है। नेक्स्ट पेज नंबर 91 पे आ जाएंगे तो 16, 17, 18 और 21 और 23 आपको पढ़ना है ये लेसन के अंदर से। आप फिफ्थ लेसन में हम आ जाएंगे। फिफ्थ लेसन में से आपको क्या क्या पढ़ना है देखिए। फिफ्थ लेसन है पेज नंबर 113, इसके अंदर से थर्ड क्वेश्चन है और फिफ्थ क्वेश्चन है। सिक्स्थ में सी और यहां पर आपको पढ़ना है, सी और सेवेंथ क्वेश्चन भी आपको पढ़ना है और इलेवेंथ क्वेश्चन भी आपको पढ़ना है। पेज अगर आप पलटा देंगे आप पेज नंबर 114 पर, यहां पर थर्ड बिट है सिक्सटींथ में और सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, उसी तरह 22 वाला क्वेश्चन है, 25, 26 और 27, इतने क्वेश्चंस इसके अंदर से आपको पढ़ना है। इसके बाद आते हैं हम सिक्स्थ लेसन में। सिक्स्थ लेसन का अगर आप पेज निकालेंगे तो सिक्स्थ लेसन का पेज नंबर है आपका पेज नंबर ऑफ 140, ये 140 है। तो आपका यहां से फर्स्ट, सेकंड, फोर्थ, सेवेंथ, एट ये पढ़ना है। और पेज नंबर 141, 41 में है तो इलेवेंथ, ट्वेल्थ, फोर्टीन्थ, ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू, उसी तरह ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी सेवन। इतने क्वेश्चंस आपको इसके अंदर से, बायोलॉजी के अंदर से पढ़ना है। ये पढ़ने के बाद आपके पास कुछ टाइम होता है तो आप अगले और भी क्वेश्चंस आप पढ़ सकते हैं। ये क्योंकि मैंने ये रिवीजन नहीं दिया है, किसी एक्सपर्ट से मैंने लिया है। इतने क्वेश्चंस अगर आप पढ़ लेंगे तो आपको बेहतर होगा। और क्वेश्चंस को आप रटिए मत, बिल्कुल अपने पॉइंट से, अपने हिसाब, अपने पॉइंट वाइज बनाकर अपने हिसाब से कॉन्सेप्ट वाइज याद कीजिए। और ये क्वेश्चंस को रट कर जैसा है वैसा रट कर आप जा नहीं जाइए, बल्कि आप अपने हिसाब से उनको पॉइंट वाइज बना लिए ताकि आपको अच्छी तरह याद हो सके। या किसी टीचर से मदद ले सकते हैं, टीचर्स को कहिए कि इसको पॉइंट वाइज बना कर दे तो आप अच्छी तरह पढ़ सकेंगे। तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Best of luck.